दोस्तों अगर आप I D B I bank में आप अपना एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खोलने की सोच रहे हैं तो फाइनली यहाँ पर जो कि I D B I bank ने वीडियो कॉल के वाई सी के साथ अकाउंट लॉन्च कर दिया है। अब यहाँ पर जो कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से इजीली वन स्टेप में अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। साथ ही साथ अकाउंट ओपन हो जाने के बाद वीडियो कॉल के वाई सी से आप अपने अकाउंट का फुल के वाई सी भी कंप्लीट कर पाएंगे। इसके लिए आपको ब्रांच नहीं जाना पड़ेगा। अकाउंट ओपन होने के बाद इंस्टेंटली आपका account number, customer I D, safe number सारा चीज़ आपके ईमेल पर सेंड कर देता है। साथ ही साथ अगर आप चेकबुक और ए टी एम कार्ड की रिक्वायरमेंट रखते हैं तो यहाँ पर बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर सेवन डे के अंदर सेंड कर देता है, जिससे कि आप फ़ोन पे, यू पी आई, गूगल पे काफ़ी सारे U P I transaction app use कर सकते हैं। तो आइए इस video में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे कि कैसे I D B I bank में आप अपना एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट को खोल पाएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं।
I D B I bank में सेविंग अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले तो आपको इस पेज पर आना होगा, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर अकाउंट के बारे में बेसिक डिटेल्स दिखाया गया है। यहाँ पर नीचे में आप देख पा रहे हैं वीडियो Account opening का ऑप्शन एक दिखाया जा रहा है और इसके नीचे स्क्रॉल करके आइएगा तो यहाँ पर लिखा गया है how to apply और इसके नीचे वीडियो के वाई सी लिंक लिखा गया है। तो सिंपली गाइज अकाउंट को ओपन करने के लिए वीडियो के वाई सी लिंक पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर काफ़ी सारे परमिशन आपको अलाउ करने का ऑप्शन दे रहा है, तो इनमें से सारे ऑप्शन को आपको टिक कर देना है और उसके बाद फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले तो आपको टाइटल सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आपको अपना टाइटल सेलेक्ट करना है और इसके नीचे यहाँ पर अप्लीकेंट फर्स्ट नेम यानी कि जिसका अकाउंट खुल रहा है उस फर्स्ट नेम यहाँ पर आपको फिलअप करना है, मिडिल नेम यहाँ पर फिलअप करना है और लास्ट नेम यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। इन सारा चीज़ फिलअप हो जाने के बाद नीचे में यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है। सारा चीज़ फिलअप हो जाने के बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और नीचे में देख पा रहे हैं फाइनली कंटिन्यू का ऑप्शन है। सिंपली गाइस कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी सेंड किया गया है, ओ टी पी को यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है और ओ टी पी फिलअप करने के बाद वैलिडेट पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके ईमेल आईडी पूछा जा रहा है, इन केस बैंक में जो भी ईमेल आईडी लिंक करवाना चाहते हैं उस ईमेल आईडी को यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है और उसके बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है और आपके ईमेल आईडी पर भी ओ टी पी सेंड किया गया है। सिंपली गाइस ओ टी पी को यहाँ पर आपको फिलअप करना है और वैलिडेट पर आपको क्लिक करना है और कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे वीडियो कॉल के वाई सी कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर जो बेसिक डिटेल्स देख पा रहे हैं, सबसे पहले तो यहाँ पर आपका मोबाइल फ़ोन या डेस्कटॉप का कैमरा इनेबल होना चाहिए, साथ ही साथ इंटरनेट जो कि फोर जी कनेक्टिविटी होना चाहिए और आधार कार्ड आपका ओरिजिनल होना चाहिए, पैन कार्ड ओरिजिनल होना चाहिए और साथ ही साथ वाइट पेपर पर यहाँ पर ब्लू या ब्लैक पेन से आपको सिग्नेचर करना पड़ेगा। सारा चीज़ इन्फॉर्मेशन देखने के बाद फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर आपका पैन कार्ड का नंबर पूछा जा रहा है। इन केस पैन कार्ड को नंबर यहाँ पर फिलअप कर देना है। PAN card number fill up करने के बाद वैलिडेट पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका बेसिक डिटेल्स दिखाया जा रहा है। इन केस आपका name, title, first name, middle name, last name दिखाया जा रहा है और इसके नीचे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर भी दिखाया जा रहा है। सारा चीज़ सही रहने पर कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। और इसके आगे आपका आधार कार्ड का नंबर पूछा जा रहा है। इन केस यहाँ पर आपको अपना बारह डिजिट का आधार कार्ड नंबर यहाँ पर फिलअप कर देना है। और आधार कार्ड नंबर फिलअप करने के बाद वैलिडेट आधार पर आपको क्लिक करना है और कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। आपके आधार कार्ड में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओ टी पी सेंड किया गया है। ओ टी पी को यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। तो यहाँ पर आपका आधार कार्ड भी वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो गया है। कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे पर्सनल डिटेल्स फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है। इन केस यहाँ पर सबसे पहले तो आपको अपना फादर्स का नेम, इसके नीचे मदर्स नेम और इसके नीचे आपको अपना मदर्स या मैडम नेम, यानी कि अगर आपका शादीशुदा होंगे तो यहाँ पर आप अपना हस्बैंड या वाइफ का नेम फिलअप करेंगे। अगर आप शादीशुदा नहीं होंगे तो यहाँ पर आप अपना मदर्स का नेम फिलअप करेंगे। इसके नीचे आपको अपना मैरिटल स्टेटस यहाँ से सेलेक्ट करना है कि आप शादीशुदा है या सिंगल। इसके नीचे एजुकेशन सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आप जितने तक पढ़े लिखे हैं यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। और इसके नीचे फाइनली यहाँ पर रिलीजन पूछा जा रहा है, तो यहाँ से आपको अपना कास्ट सेलेक्ट कर लेना है। इसके नीचे कैटेगरी आपसे पूछा जा रहा है, तो यहाँ से आपको अपना कैटेगरी भी सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद फाइनली यहाँ पर सारा चीज़ फिलअप हो जाने के बाद कंटिन्यू का ऑप्शन है, सिंपली गाइज कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे आपके आधार कार्ड पे जो भी एड्रेस है इनकेस यहाँ पर एड्रेस दिखाया जा रहा है। नीचे में यहाँ पर आपको मिलिंग एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, यानी कि आपके आधार कार्ड पे जो एड्रेस फिलअप हुआ है वही जो कि मिलिंग एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है, तो यहाँ पर उसे टिक करना है। और उसके बाद फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे यहाँ पर आपको एम्प्लॉयड डिटेल्स फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ से सबसे पहले तो आपको सेलेक्ट करना है कि आपको ऑक्यूपेशन टाइप, तो यहाँ से आप जो भी काम करते होंगे यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके नीचे यहाँ पर आप नेचर्स ऑफ बिजनेस, यहाँ से आपका बिजनेस का जो भी नेम होगा यहाँ से आपको अपना बिजनेस का नेम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके नीचे ग्रॉस ऑफ एनुअल इनकम यहाँ से पूछा जा रहा है, तो यहाँ से आपको यहाँ पर जो कि मंथली जितना भी इनकम होगा यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। और उसके बाद सारा चीज़ फिलअप हो जाने के बाद फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे नॉमिनी डिटेल्स फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है। इन केस नॉमिनी का नेम ऐड करना चाहते हैं तो येस पर क्लिक करके आगे कंटिन्यू करिएगा तो नॉमिनी का डिटेल्स यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अगर आप नॉमिनी को ऐड नहीं करना चाहते हैं, बाद में ऐड करना चाहते हैं, सिंपली गाइस नो पर आपको क्लिक करना है और कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। इसके आगे tax resident details fill up करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आपको कंट्री ऑफ बर्थ पूछा जा रहा है, तो इनमें जो कि पहले से इंडिया सेलेक्ट है। इसके नीचे स्टेट ऑफ बर्थ, यहाँ से आपको यानी कि आपको अपना स्टेट का नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके नीचे प्लेस ऑफ बर्थ यानी कि आपको अपना नियरेस्ट सिटी का नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है और उसके बाद फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। इसके आगे यहाँ पर सेलेक्ट अकाउंट टाइप का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आपको अपना अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है। इनकेस यहाँ से आप सेविंग अकाउंट, यहाँ पर women saving account, senior citizen account और हाईएस्ट नेटवर्क सेविंग अकाउंट और यहाँ पर यूथ सेविंग अकाउंट जो कि इंडिविजुअल अठारह से तीस वर्ष के लिए ये अकाउंट है। तो यहाँ से आपको अपना सेविंग अकाउंट यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फाइनली कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे सेलेक्ट ब्रांच का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से सबसे पहले तो आपको अपना स्टेट का नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके नीचे सिटी सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आपको अपना सिटी सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद फाइनली यहाँ पर ब्रांच नेम सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आपको ब्रांच नेम भी आपको अपना नियरेस्ट सिटी में दिखाया जाएगा, सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद फाइनली नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन है, सिंपली गाइस कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। इसके आगे सेलेक्ट चैनल सर्विस का ऑप्शन आ रहा है। इन केस यहाँ से आप बैंक की तरफ से कौन कौन फैसिलिटी को इनेबल करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर ईमेल के द्वारा आपके बैंक का स्टेटमेंट यानी कि अकाउंट का स्टेटमेंट आता रहे, इसके लिए फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आपको चेकबुक की रिक्वायरमेंट है तो चेकबुक भी सेलेक्ट करना है। इंटरनेट बैंकिंग की रिक्वायरमेंट है तो इंटरनेट बैंकिंग को चालू कर देना है, मोबाइल बैंकिंग चालू कर देना है। इसी प्रकार से ए टी एम कार्ड आपको चाहिए तो ए टी एम कार्ड भी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको अपना ए टी एम पे कार्ड पे जो भी नेम रखना चाहते हैं यहाँ पर आप नेम रख सकते हैं। यहाँ पर ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जो अकाउंट में नेम होगा वही नेम आप यहाँ पर रख सकते हैं। यहाँ पर आप कोई भी नेम रख सकते हैं। अगर आपको चेकबुक की रिक्वायरमेंट है तो चेकबुक भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इन केस यहाँ पर सारा चीज़ सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे वीडियो के वाई सी कंप्लीट करने का ऑप्शन आ रहा है। इन केस यहाँ से जो कि वीडियो के वाई सी सुबह में दस बजे से लेके शाम को छः बजे के बीच, जो कि हफ्ता में यहाँ पर सिक्स डे यानी कि संडे को जो हॉलीडे के यहाँ पर छुट्टी रहता है तो उस दिन आप वीडियो के वाई सी कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। बाकी का डे आप किसी भी दिन आप video call K Y C complete कर लेंगे। Video call K Y C complete करने के लिए जैसे कि यहाँ पर आप टाइमिंग दिया गया है, हमारा इनकेस अभी ये रात को वीडियो शूट करें तो अभी तो ये video call K Y C complete नहीं हो पाएगा। लेफ्ट साइड में लिखा गया है I want to schedule it later, इस पर आपको क्लिक करना है। टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। अगर आप टर्म एंड कंडीशन को रीड करना चाहते हैं तो प्रीव्यू पर क्लिक करके यहाँ से आप रीड कर सकते हैं। फाइनली नीचे में कंटिन्यू का ऑप्शन है, सिंपली गाइज कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको टाइमिंग सेट करना है कि किस तिथि को आप video call K Y C complete करना चाहेंगे, तो इसके लिए यहाँ से आप कोई भी डेट और टाइमिंग यहाँ से सेट कर सकते हैं जिस टाइम में आप खाली रहेंगे। और उसके बाद डेट और टाइमिंग सेट करने के बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। फाइनली यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपका नेम और यहाँ पर डेट टाइमिंग दिखाया जा रहा है। इनके सबमिट का नीचे में ऑप्शन है, सिंपली गाइस सबमिट पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं your video K Y C request has been successfully, यहाँ पर आपका रेफरेंस नंबर भी मिल गया है। इस प्रकार से आगे यहाँ पर जिस टाइम में आप वीडियो के वाई सी का डेट और टाइम सेट किए हैं उस टाइम में आपके बैंक की तरफ से ईमेल सेंड किया जाएगा। उस ईमेल के द्वारा वीडियो कॉल के वाई सी आप कंप्लीट करेंगे और वीडियो कॉल के वाई सी कंप्लीट हो जाने के बाद बैंक की तरफ से आपके ईमेल पर account number, C F number, branch code सारा चीज़ आपके ईमेल पर सेंड कर दिया जाएगा। साथ ही साथ अगर आप चेकबुक और ए टी एम कार्ड भी सेलेक्ट किए होंगे तो यहाँ पर आपके एड्रेस पर बाई पोस्ट सेवन डे के अंदर वीडियो कॉल के वाई सी कंप्लीट होने के बाद सेंड कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से I D B I bank में आप अपना एक सेविंग अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं वीडियो से आपको नॉलेज मिला होगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।